आज की वीडियो में मैं heel pain की सबसे कॉमन वजह या जिसको हम plantar fasciitis कहते हैं की बात करूंगी। अगर आप सो कर उठते हैं और सुबह आपके लिए पाँव पर वज़न डालना मुश्किल है, या आप चंद कदम नहीं ले पाते, या आप काफ़ी देर बैठे हैं और उसके बाद उठे हैं और आपके लिए चलना मुश्किल है और पाँव पर वज़न डालना भी, तो इसकी रीज़न plantar fasciitis हो सकती है। प्लांटर फेशिया है क्या? बेसिकली प्लांटर फेशिया हमारे पाँव में एक टिश्यू की लेयर है जो heel से टो के दरमियान में रन करती है और इसका बेसिक पर्पज़ ये है कि इसने हमारा जो बॉडी स्ट्रेस है या जो ग्राउंड रिएक्शन फोर्सेस हैं उस स्ट्रेस को टॉलरेट करना है। जब ये स्ट्रेस फोर्सेस ज़्यादा हो जाती हैं तो इस फेशिया में माइक्रो ट्रॉमा होना स्टार्ट हो जाता है। उस माइक्रो ट्रॉमा से टिश्यू में इन्फ्लेमेशन होती है और उस इन्फ्लेमेशन की वजह से हम इस स्ट्रक्चर को कहते हैं कि यहाँ पे plantar fasciitis हो गया है या उसकी वजह से heel pain कॉज हो रही है। plantar fasciitis की कॉज की अगर मैं बात करूँ तो इसमें foot mechanics foot mechanics mean कुछ पर्सनस के फुट आर्चेज हाई होती हैं और कुछ के फ्लैट फुट होते हैं, या वो पर्सनस जो ज़्यादा देर तक खड़े रहते हैं जैसा कि हमारी फीमेल्स किचन या घर के काम करते वक्त। उसके अलावा बॉडी वेट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। बॉडी वेट ज़्यादा होने की वजह से अक्सर फीमेल्स इस कंप्लेन का शिकार रहती हैं और इसकी कंप्लेन करती हैं। उसके अलावा अगर आपने काफ़ी टाइम के लिए हाई हील्स इस्तेमाल की हैं तो भी आपकी ये पेन तो भी आपको ये मसला हो सकता है। इसके अलावा अगर आपकी शू सिलेक्शन जो है वो प्रॉपर नहीं है, आप ज़्यादा फ्लैट फुट इस्तेमाल करते हैं, फ्लैट शूज़ इस्तेमाल करते हैं या हाई हील्स इस्तेमाल करते हैं, तो ये सारे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से फेशिया पर स्ट्रेच फोर्स ज़्यादा जनरेट होती है और पेन की कंप्लेंट्स देखने को मिलती हैं। तो इस कंडीशन को सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट करने के लिए या घर पर मैनेज करने के लिए हम पेशेंट को कुछ सिंपल एक्सरसाइजेज गाइड करते हैं, जिसमें सबसे पहले जो बेसिक एक्सरसाइज है उसमें हम पेशेंट को कहते हैं कि अपना जो अफेक्टेड फुट है उस पर आइस massage करें। वो आइस massage आप बॉटल आइस बॉटल की फॉर्म में भी कर सकते हैं या आइस पैक की फॉर्म में भी, कि पेशेंट अपने फुट पे वो आइस अप्लाई करेगा for fifteen to twenty minutes दिन में दो से तीन मरतबा। सेकेंडली हम पेशेंट को कहते हैं कि वो अपने फेशिया की फ्लेक्सिबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए fascia stretch अप्लाई करेगा। ये भी दिन में दो से तीन दफ़ा चार से पाँच सेकंड होल्ड करके पेशेंट ने दिन में परफॉर्म करना होगा ताकि फेशिया की फ्लेक्सिबिलिटी इम्प्रूव हो और पेन मैनेज हो। थर्ड एक्सरसाइज जो हम पेशेंट को कहते हैं उसमें पेशेंट को हम ये गाइड करते हैं कि पेशेंट जब सुबह को उठे तो वो अपने फेशिया का massage करे। कोई भी ऑलिव ऑयल लेकर या लोशन इस तरह से लेकर लुब्रिकेंट से अपने पाँव में अंदर की तरफ जो फेशिया की डायरेक्शन है heel से टो की तरफ पेशेंट ने ये massage करना होगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो इसमें हम पेशेंट को गाइड करते हैं वो है फुट के इंट्रिंसिक मसल्स की एक्टिवेशन। पेशेंट को हम गाइड करते हैं कि वो अपने उंगलियों को की मदद से टॉवल को या बेड की शीट है उसको रोल करें ताकि उसके इंट्रिंसिक मसल एक्टिवेट हो और टिश्यू फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव हो। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो इस कंडीशन में पेशेंट के लिए हेल्पफुल हो सकती है, उसमें पेशेंट इस तरह से सिटिंग में पोजीशन में बैठकर हम पेशेंट को कहते हैं कि अपने अफेक्टेड फुट को टॉवल की मदद से ऊपर की तरफ खींचें ताकि इस एक्सरसाइज में उनके जो टिश्यूज़ हैं और जो मसल्स हैं, काफ मसल जहाँ पे हमें स्ट्रेच रिक्वायर्ड है, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करने के लिए ये एक्सरसाइज हेल्पफुल हो सकती है। पेशेंट को इसमें करना ये होगा कि ये एक्सरसाइज या towel stretch उसको सिक्स टू टेन सेकेंड के लिए होल्ड मेंटेन करना होगा और ये एक्सरसाइज भी दिन में दस से पंद्रह दफ़ा रेपिटेशन के साथ पेशेंट ने परफॉर्म करनी होगी। इन बेसिक एक्सरसाइज के अलावा physiotherapy में काइनेजो टेपिंग या के टी टेप, अल्ट्रासाउंड थेरेपी और शॉक वेव थेरेपी एक हेल्पफुल ऑप्शन हो सकते हैं इस कंडीशन को मैनेज करने के लिए। अमूमन अस्सी टू नब्बे परसेंट जो हमारे पेशेंट हैं वो एक हफ्ते या दो हफ्ते physiotherapy सेशन लेने के बाद इस कंडीशन से रिकवर हो जाते हैं। कुछ औकात सम टाइम बोनी स्पर बनने की वजह से पेशेंट की कंडीशन क्रॉनिक हो जाती है और उस कंडीशन के लिए सर्जरी इसमें हेल्पफुल हो सकती है। इसके अलावा जो हम पेशेंट को रिकमेंड करते हैं वो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है। लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में कि अगर पेशेंट बहुत ओबीज़ है, उसका वेट ज़्यादा है, तो हम कहते हैं कि वो अपना वेट लॉस करें। और शू मॉडिफिकेशन हम पेशेंट को रिकमेंड करते हैं कि हाई हील्स हैं या बहुत फ्लैट शूज़ से हम पेशेंट को रिकमेंड करते हैं कि वो मेडिकेटेड शूज़ मेडिकेटेड शूज़ का इस्तेमाल ज़्यादा करें ताकि ये कंडीशन ईजिली मैनेज हो सके। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।